अगली बॉलर है कौशल्या मंजुनाथ ये इंटरनेशनल लेवल पर पहली बार बॉलिंग करेंगी अंतर राश्ट्य क्रिकेट में इनका पहला प्रवेश एक बहुत ही गंभीर स्थिती में इस वर्ल्ड कप मैच में बॉल करने आ रही है अपील इलबिडबलू की देखते हैं अंपायर क्या कहते हैं कौशल्या पूरी दरा कॉन्फिडेंट और कैप्टर ने डी आरेस का इशारा किया अब देखने वाली बात होगी कि क्या पैसला आता है क्या दूसरे बॉल पर दूसरे विकेट में लेगी बॉल सीधा टूर्यार विकेट के अंदर के आउट है और इजनल डिसीजिए नाट आउट को काट इव एमपायर ने इसे आउट करार दिया दो बॉल दो विकेट कमाल का प्रड़र्शन काउशे मुझसे शादी करोगी चौगे ना क्या उसे अपनी दिल की बाद आप नहीं कहोगे तो कब कहोगे इसलिए हम यह लेकर आये हैं अगली बल्लेबास है एमेंडा वाकारेवा इस वर्ल्ड कप सीरीज ने इन्होंने अभी तक अपना विकेट नहीं खोया स्ट्राइक रेट तो देखिये 212 जबरदस बैट्समेन है एक जबरदस बालर के सामने एक जबरदस बल्लेबास आउटसाइड एज एक रंचुरा लिया कोशलिया की अगली गेंज कोशलिया मजुनाक का फैरा ओवर इस हैट्रिक ने इंडिया को एक बार फिर मैच में वापस ला दिया है अभी तक हमने बैटिंग की बेतरीन पार्टनर्शिप देखिये लेकिन अब हम देख रहे हैं बालिंग की बेतरीन पार्टनर्शिप जो की गेम का रुख बदल रही है अब Australian batsmen struggle करते नजर आ रहे हैं वैसे वो strike rotate करने की कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन लंबा score नहीं बना पा रहे हैं जिसके कारण उनका average गिरता जा रहा है 19 over में 117 पर 5 ऑस्टेलिया अगली gain Last over कोशल लिया Emenda को Emenda ने छक्का मार दिया बॉल दर्शकों के हाथों में थमा दी थोड़ी बहस हो रही है बैट्समेन और विगेट कीपर के बीच टीम इंडिया प्रेशर में है बाउंडरी चार रन इनिंग्स के आखरी बॉल पर चार रन बनाते हुए Emenda सीरीज की इंडिया के लिए 136 का टागेट है इन दोनों बल्ले बाजो ने अभी तक इंडिया को बहुत अच्छी शुरुवात दी है देखते हैं आज क्या करते हैं ये फुल कॉन्फिडेंस के साथ शॉट लगाया है चार रन पहली बॉल बॉंडरी के बाहर रम्या स्ट्राइक पर हैं और एक बहुत बढ़िया शॉट पाउपले का पूरा इस्तमाल करते हुए एक अच्छी शुरुवात आफसाइट पर शॉट लगाते हुए चार रन 49 पर नो लॉस अच्छी भागीदारी के शुरुवात इंडिया के लिए और ये रहा पहला विकेट अमेंडा ने दिपिका को भीट किया उस्टेलिया को मिला पहला विकेट अब अंजली इंडिया की अनुभावी के लड़ी और इनने शॉट लिए और चार रनों से खाता खोला ये इंडिया टीम का पहला छक्का रम्या के बल्ले से स्ट्राइक को अच्छे से रोटेट कर रहे हैं बल्ला घुवा दिया बॉल हवा में और सीधा फील्डर के हाथ में शॉट अच्छा था लेकिन वहाँ फील्डर था 63 पर टू नए प्लेयर पे फ्रेशर बढ़ाने की कोशिश बहुत बढ़िया फील्डिंग चार रन बचा लिये आस्ट्रेलिया ने ये मैच जीतने के लिए इंडिया को 20 ओवर तक निके रहना होगा एक और विकेट सीधा बोल इंडिया 69 फो ट्री एक के बाद एक विकेट गिर रही है एक लंबी पार्टनिशिप नहीं बना पा रही है इंडिया अस्ट्रेलियन प्लेयर्स ने स्लेजिंग में शुरू कर दिये हैमेंडा स्लेजिंग करते हुए इंडियन बैट्समन पर प्रेशर डाल रही है इंडिया को जीतने के लिए 31 बॉलों पर 51 रन चाहिए और एक और बाउंडरी एक्सपीरिंस बैट्समन अंजली के बल्ले से सत्रवे ओवर की लास्ट बॉल और ये लेक साइट में ग्लांस कर दिया बहुत बढ़िया शॉट चार रन ओ ओ ओ ओ ऑस्ट्रेलिया के तरफ से स्लेजिंग शुरू हो गई है लेकिन बैट्समन को कॉंसेंट्रेशन बनाए रखना होगा अगली गेंट और नताशा कॉंसेंट्रेशन चूप गई बाल सीदा विकेट के अंदर और लगता है कि आउस्टेलिया दोरा खेला गया माइंड गेम काम कर रहा है अंजली अपनी तरफ से जोरदार फारी खेलते हुए रण की कती बढ़ाते जा रही है अगर ये पार्टनर्शिप टिक जाए तो इंडिया ये मैच जीत सकती है बहुत ही बेतरी शॉट बाल बॉंडरी बाल की तरफ भागते वे देखते हैं कितना रन मिलता है दो रन मिलेंगे और ये क्या रुचुला तीसरे रन की तरफ भागते वे आरके से लाओ प्रेशर इंडियन टीम पे बढ़ता हुआ रुचुला बहुत ही अनफॉचनेटली आउट हो गई अभी इंडियन टीम को 6 गेंदों में 13 रन की ज़रूरत है गायत्री नई बैट्समेन अगली बाल और गायत्री चूग गई एक रन लेने की कोशिश लेकिन नहीं पांच गेंदों में 13 रन बनाने की ज़रूरत अगली गेन बड़ी चलाकी से आउट साइड ओफ स्टम डाला गया बाल गायत्री समझ नहीं बाई गेंद को टीम पर प्रेशर बढ़ता हुआ अगली गेंद गायत्री ने मानने की कोशिश के और या आउट एक और विकेट बाल बल्ले को छूते हुए सीधा विकेट कीपर के हातों में ये मैच ऑस्ट्रेला के हातों में ये मैच आउस्ट्रेला के हातों में ये मैच आउस्ट्रेला के हातों में इस वक्त इंडिया पूरे प्रेशर में है आखरी तीन बाल बची है इंडिनेशनल लेवल पर पहली पेस करते हुए और ये छे रन लेक साइट पर इस सिक्स के बाद इंडिया की वापसी अब इस मैच में कुछ भी हो सकता है कोशल्या एक शुपी रुस्तम निकली मैं बिल्कुल सहमत हूँ है ट्रिक विकेट लेने के बाद अभी अपने बल्ले से शांदार प्रदर्शन कर रह जो कि बहुत ही मुश्किल लग रहा है औस्ट्रेलिया खिलाडी पूरी तरह तयार क्या इस बॉल में लगा छकका इंडिया को फाइनल तक पहुंचाएगा या फिर आस्ट्रेलिया फाइनल मैच खिलेगी देखते आगे क्या होता है पूरे देश की नजर अंजली पर सारे तेश को फैसले का इंतजार फाइनल बॉल करने के लिए आ रही है औस्ट्रेलिया की कैप्टेन शूट अंजली आप बोली पर बढ़ी और ये मिस कर गई बॉल को बैट से कनेक्ट नहीं कर पाई और इस तरह आस्ट्रेलिया फाइनल में जाते वे भारत नहीं ये रोमांचक मैच अच्छा खेलने के बावजूद लूज कर दिया कोशल लिया का है ट्रिक पिकेट पे हिंदुस्तान को जीतने से बचा नहीं पाया दर्शकों में मायूसी और भारतिये खेमे में उदासी चाही हुई है भारतिये खेलाडियो द्वारा अच्छा प्रदर्शन के बावजूद ये मैच भार गई एक मिनिट एक मिनिट एक मिन ऑर इस तरह इंढ़ो मैच ट्राइ कर गया है जान में उद्वार के सारे लेगा और ऑस्टरेलिया... इंटीस सेकंड में समझ हे गए होगे कि हारने पर कैसा लगता? इस हैसास को दूर मज जाने देना चलो दिखा दो सबको वोल्ल कप सेमी फाइनल में पहली बार सुपर ओवर देखने को मिल रहा है इंडिया की तरफ से धीपिका और रम्या स्ट्राइक लेंगी औस्ट्रेलिया के तरफ से सुपर ओवर कैप्टेन शूट करने वाली है बहुत इंट्रेस्टिंग कांटेस कैप्टेन वर्सस कैप्टेन पहली बॉल बिपिका ने मिडान की तरफ बॉल को उचाल दिया है और ये छे रन अगली गेंड जिपिका ने ओफ में बहुत अच्छे तर प्लीज किया है अगली गेंड बॉल को उचाल दिया है शूट परिशान दिख रही है आखरी गेंड बड़िया शॉट लेकिन सिंगल नहीं मिलेगा अब आस्ट्रेलिया को सूपर ओवर में जीतने के लिए 18 रनों की जरूरत अब इंडियन टीम की तरफ से सूपर ओवर करने के लिए कौशल्या मंजुनात को चुना गया है आस्ट्रेलिया के तरफ से स्ट्राइक अमेंडा ने लिया है देखने वाली बात होगी कि कोशल ये अमेंडा को कितना रुख पाती है पहली के, अमेंडा ने इसे ग्रोग दिया, एक रन भी नहीं मिला अगली गेंड, आउटसाइड गलिक स्टम, अमपायर ने वाइड का इशारा दिया चाफ कोशी एक बाल, घ्रन बना पर ये अज्टिया एंड़ ज्टिया अज्टिया डालो ये पी उट्ल्य मेंड, सब्सद्रि आप इशारा डालो ये नियुक्त अज्टिया गलिक वाल्या ज्यूण बीकूर्ग गल्यू रचेम आख विए माज जीतने के लिए अब घ्र आने को यह जीतने के लिए चार गिंदों में 12 रन बनाने की ज़रूरत है और इधर इंडिया को सिर्फ एक विकट चाहिए ये सूपर ओबर में जीतने के लिए कॉशलिया शूट को और शूट ने बॉल को उच्छाल दिया है सीधा बॉल फिल्टर के पास एक रनी मिलेंगे कॉशलिया निकोल को निकोल एक पिंच डर मानी जाती है और निकोल ने बॉल को उच्छाल दिया है सीधा छे रनों के लिए वाट अशॉट अस्टेलिया को अब सिर्फ दो गिंदों में पांच रन चाहिए अब इंडिया की जीत का सारा दारोमदार कॉशलिया मंजुनाथ के कंधों पर ये एक विकेट इंडिया को लेना ही पड़ेगा ओडियन्स पूल के अनुसार आस्टेलिया के 94 परसंट जीतने के चांसेज हैं और इंडिया के 6 उन 6 परसंट के आधार पर कॉशलिया आप अगली गेंद करने वाली है सर जब इंडिया हारी थी तो मेरे बाबा बहुत रोय थे मुझे क्रिकेट केल कर उनका दिल जीतना है ताकि उनको खुश कर सको जिंड पर में आपको खुश कर आपको काऊसालया, मैंन। रखिए काऊसालया, मजुराथ, यूजा काऊसालया, मैंन। आज भाईयों की वजह से मैं क्रिकेट खेल सकी पीटर भाईया आनंद भाईया सत्या भाईया आप सब का बहुत शुक्रिया और जिनकी वजह से आज मैं आटिक कर खेल पाई वो है मेरे कोच नेलसन सर आपका शुक्रिया मैं एक कहानी सुनाना चाहती हूँ एक गाउ में एक पिता रहता है उनका नाम है मंचुनाद अपनी पतनी और अपनी बेटी के अलावा उन्हें दो ही चीजों से प्यार है एक है क्रिकेट और दूसरा अपनी जबीन पर फसल उगाना एक समय आया जब ये दोनों चीजें उनक के लिए जीवित किया गांगली सर के बाद धोनी सर ने उनके बाद कोहली सर ने और फिर उस पिता की बेटी ने क्रिकेट को फिर से उनके लिए जीवित किया पर जब मंचुनाद अपनी रोजी रोटी को नहीं बचा सके तो कोई भी उनकी मदद के लिए आगे नहीं आया न मैंने क्रिकेट को पहली बार बाबा की आँखों से देखा था मैं आज क्रिकेट खेल रही हूँ और मेरे बाबा मैच सड़क पर देख रहे है इस वक्ट जब पूरा देश खुशिया मना रहा है मेरा परिवार दुख छेल रहा है इसलिए मुझे इस जीत की खुशी नहीं मेरे बाबा ने आपके बैंक से कर्जा लिया था ये नहीं जानती कि कितनी रकम थी पर इतना जानती हो कि इन पैसों से वो रकम चुका ही जा सकती है आप इन पैसों को रख लीजे और मेरे बाबा का खर लोटा दीजे जब हम स्वादिश्ट खाना खाते हैं तो हम बनाने वाले की तारीफ करते हैं पर उस किसान का नहीं सोचते जिसने वो फसल हुगाई ये कहना क्या चाहती है सा हमें खेल तमाशा देखने की इतनी आदत हो गई है कि किसानों की जिन्देगी भी हमें खेल और तमाशा ही लगने लगी है जब इस देश में एक किसान अपनी हिम्मत हारता है तो सिर्फ उसकी ह नहीं होती है उन सब के होती है जो भूक लगने पर उसका दिया खाते हैं हम क्यारा लोग यहां इंडिया के लिए वर्ल्ड कब जीतने के लिए आये हैं लेकिन उन गरीब किसानों को जिताने के लिए कोई टीम है क्या जैहिंद